Power, according to sociologist Max Weber, is the ability to achieve goals with or without the society's support of those goals. यानी मैक्स वेबर का ये ख्याल है कि पावर जो है बेसिकली वो एक एबिलिटी है और इस एबिलिटी का बेसिक पर्पस क्या है कि अपने गोल्स अचीव करने चाहिए, चाहे आपकी बैकिंग पर सोसाइटी हो या ना हो, या सोसाइटी के गोल्स मैच करते हैं या नहीं करते। So in this lesson we explore societal and political power by looking at three different power models. बहुत फेमस और बहुत इंटरेस्टिंग मॉडल्स हैं। पहला मॉडल है the pluralist model, then the power elite model and then the Marxist model. जो प्लूरिस्ट मॉडल है, इनका ये ख्याल है that power is distributed among many groups. These groups may include coalition of like-minded people, जैसे किसी भी जगह पर ख़ास तौर पर जो डेवलप्ड वर्ल्ड है उसके अंदर मुख्तलिफ यूनियंस बन जाती हैं। अब उन यूनियंस का बेसिक पर्पस क्या होता है कि वो अपने मुश्तरका मफादात को सियासी निज़ाम से मनवा सकें। अगर हुकूमत की कोई पॉलिसी उनसे मैच नहीं करती तो वो कम्युनिकेट करें और उसको रिवाइज़ करवा सकें। ऐसे ही बहुत सारी प्रोफेशनल एसोसिएशंस होती हैं। अब प्रोफेशनल इंस्टीट्यूशंस एसोसिएशंस के अंदर ब्यूरोक्रेट्स की भी हो सकती हैं, प्रोफेसर्स की भी हो सकती हैं, लॉयर्स की भी हो सकती हैं एंड then a business लॉबिस्ट्स। अब हर माशरे के अंदर, चाहे वो डेवलपिंग वर्ल्ड है, डेवलप्ड वर्ल्ड है, जैसे चैम्बर ऑफ कॉमर्स है, उन उसका मकसद क्या होता है कि अपने मफादात, अपने इंटरेस्ट और वो कंसर्न्स जो उनके लिए अहम है वो सियासी निज़ाम तक कम्युनिकेट हो सकें। इसी तरीके से हम अगर ये देखें कि जो पब्लिक है वो अपने जो उनके इंटरेस्ट होते हैं वो इन ग्रुप्स के ज़रिए से सियासी निज़ाम तक कम्युनिकेट करते हैं। दूसरा मॉडल जो है वो पावर एलिटिसिज्म का मॉडल है। इसके अंदर क्या बात है वो ये है कि basically how power is concentrated. The sociologists have the argument that the majority of the power is concentrated among the wealthy group. कि माशरे के अंदर बिलखसूस वो लोग जिनके पास दौलत है, पावर उन्हीं के ही इर्द गिर्द घूमती है। कैसे? मसलन वो अफराद जिनके पास ज़राए हैं या दौलत है, वो उन लोगों पर भी असरअंदाज हो सकते हैं जो फ़ैसला साज हैं, और फ़ैसला साज भी इन्हीं ग्रुप्स की को माइंड में रखते हुए, इनके इंटरेस्ट को माइंड में रखते हुए पॉलिसी साजी करते हैं।
इन ग्रुप्स के अंदर, इन वेल्दी ग्रुप्स के अंदर कौन शामिल हो सकता है? इसमें जो लोग जो बिज़नेस करते हैं, वो लोग जो डायरेक्टली गवर्नमेंट में शामिल होते हैं, और फिर ख़ास तौर पर वो ग्रुप जिसके पास, जिसको जो अदारा तो है लेकिन उस अदारे के पास चूँकि पावर ज़्यादा है और पावर एक्सरसाइज भी होती है, तो मिलिट्री जो है उसकी भी बहुत ज़्यादा अहमियत होती है इस एलीट मॉडल के अंदर। और इसकी बुनियादी वजह यही है कि जो डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर है वो इन्हीं अदारों के इर्द गिर्द, इन्हीं लोगों के इर्द गिर्द घूमती है, इसलिए माशरे में इनकी अहमियत ज़्यादा है। जो मार्क्सिस्ट फ़िलासफ़ी है इसके अंदर सबसे पहले तो ये देखा जाता है कि जो स्ट्रक्चरल जो अरेंजमेंट्स ऑफ कैपिटलिस्ट सोसाइटीज़ हैं इनके बारे में बात की जाती है कि जो रूलिंग क्लास है इसको इस इसका कितना इम्पोर्टेंट रोल है माशरे के अंदर, रूलिंग क्लास कहाँ से डिज़ाइन होगी। अगेन हम सब जानते हैं कि मार्क्स की जो फ़िलासफ़ी है उसकी बुनियाद है इकनॉमिक्स की, उसकी बुनियाद है कि जो लोग इकनॉमिकली वेल ऑफ होंगे, जिनके पास पैसा होगा, ज़राए होंगे, जिनके पास मीन्स ऑफ प्रोडक्शन होंगे, वही इन्फ्लुएंशियल होंगे पॉलिटिक्स के अंदर भी। यानी पॉलिटिक्स और पावर का जो ताल्लुक़ है उसमें अगर हम सारे मॉडल्स का भी एक तजज़िया करना चाहें या देखना चाहें तो हमें ये आइडिया मिलता है कि हर मॉडल के अंदर बेस ये है कि वो लोग जिनके पास जो इन्फ्लुएंस कर सकते हैं सिस्टम को, सिस्टम की कारकर्दगी को, चाहे वो पावर के थ्रू कर लें या उनके पास पॉलिटिकल पावर हो। यानी एक तो वो पावर है जो जो मुआशी ज़राए देते हैं, एक वो पावर है जो स्टेटस से आती है, आपका माशरे के अंदर क्या स्टेटस है, और एक वो पावर है जो पॉलिटिकल पावर कहलाती है जिसके ज़रिए आप फ़ैसला साज़ी को कंट्रोल करते हैं। तो यानी ये सारे जो स्कूल ऑफ थॉट हैं इनके अंदर कुछ चीज़ें कॉमन हैं, कुछ चीज़ों पर इनकी अपनी अप्रोच है, लेकिन बहरहाल हम ये कह सकते हैं कि हर माशरे में दुनिया के अंदर पावर और पॉलिटिक्स के दरमियान एक गहरा ताल्लुक़ है।